आज मैं बना रही हूँ लौकी की ज़बरदस्त recipe. अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Faiz Ansari Nisha rasoi. आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है, दिल से स्वागत करती हूँ अपने सभी यूट्यूब फैमिली का। आज निशा की रसोई में बनने जा रही है लौकी की सब्ज़ी और इस तरह बनाएंगे, घर में सभी उंगलियां चाटेंगे, इसे बच्चे बड़े सभी पसंद करते हैं। एकदम नरम और सॉफ्ट। आप इसे पराठे के साथ खा सकते हैं, नान के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं। आप इसे लंच में और टिफ़िन में भी पैक कर सकते हैं। तो चलते हैं और देख किस तरह बनती है हमारी लौकी की सब्ज़ी। तो यहाँ पर ले ली है मैंने आधा किलो लौकी। तो लौकी यहाँ पर सिर्फ मैंने आधा किलो ली है, आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो सबसे पहले लौकी को हमें छिक्कल अलग कर लेना है। तो छिक्कल हमें सबसे पहले ये प्रोसेस सबसे मेन करना है। तो क्योंकि लौकी को छील लेना है और लौकी को छीलने के तुरंत बाद ही हमें धो लेना है। तो यहाँ पर मैंने लौकी को अच्छे से धो लिया है, वॉश कर लिया है। अब हमें लेना है इस तरह का कद्दूकस ले लें या फिर बड़ा उसका भी ग्रेटर ले सकते हैं। तो मैंने ये ले लिया है कद्दूकस, उसके अंदर हम इसे कद्दूकस कर लेंगे, जैसे लच्छे लच्छे टाइप होता है, बिल्कुल बस वैसा ही हम इसे पूरा कद्दूकस लें कर लेंगे। तो मैंने इसीलिए कहा था आपको, ये हमें जो लौकी धोनी है ये पहले धोनी है, बाद में हमें इसको पानी से दूर रखना है। तो यहाँ पर हमें जो इसका पानी निकलेगा वो हमें बिल्कुल नहीं फेंकना, क्योंकि इसी को हम यूज़ करेंगे अपनी लौकी को, इसी के अंदर हम अपने सारे सामान ऐड करेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरह की हमें लौकी चाहिए कद्दूकस करके। तो यहाँ मैंने सारी लौकी कद्दूकस कर ली है और माशाल्लाह यहाँ पर सारा हमारा पूरा आधा किलो लौकी थी तैयार हो चुकी है। तो मैंने इसको ट्रांसफ़र कर लिया एक बड़े से मिक्सर बॉल में। तो यह मिक्सिंग बॉल हमारा बिल्कुल रेडी है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे डालेंगे हम कुछ मसाले जो चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्या क्या इंग्रेडिएंट हमें यहाँ पे चाहिए होंगे। तो सबसे पहले चाहिए हमें एक मीडियम साइज़ की प्याज, जिसको बारीक चॉप कर लिया है, हरी मिर्च, हरा धनिया, हाफ टी स्पून लहसुन, हाफ टी स्पून अदरक का पेस्ट, तो दोनों मैंने हाफ हाफ टी स्पून ले लिया है। और एक कप भर के चाहिए हमें बेसन। तो बेसन मैंने फुल भर कर ले लिया है, लेकिन बेसन का कोई मैनेजमेंट नहीं है, हम देखते देखते डालेंगे, कम भी हो सकता है और ज़्यादा भी हो सकता है। और यहाँ कुछ ड्राई मसाले हैं वो चेक कर लेते हैं। वन टीस्पून है मिर्च पाउडर, यहाँ पर है हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, और यहाँ वन फोर टी स्पून हमारी हींग, वन फोर टी स्पून हमने लिया है भुना कुट्टा ज़ीरा, यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक वन टीस्पून, फिर भी मैं आपको बता दूँ। और यहाँ पर जितने हमारे ड्राई मसाले हैं ये इसके अंदर कर देंगे ऐड। अब यहाँ पर करेंगे हरा धनिया, हरी मिर्च। यहाँ पे जो भी आपके हाथ में बॉल्स आए वो इसके अंदर डाल सकते हैं, यानी कि हमें कोई मैनेजमेंट नहीं करना कि पहले क्या डालना है, क्योंकि सारी चीज़ों का हमें साथ में ही मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट भी डाल दिया, हरी मिर्च। अब आ जाती है बारी हमारे बेसन की। तो बेसन क्या हमारा मेन चीज़ यह है, हम बेसन थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे। यहाँ पे हमारा ज़्यादा बेसन भी लग सकता है, कम बेसन भी लग सकता है। फ़िलहाल मैंने एक कप भर के ले लिया पूरा फुल। इसके अंदर जितना हमें ज़रूरत लगेगी हम इतना इतना इसके अंदर बेसन ऐड करेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने पूरा बेसन इसके अंदर डाल दिया है।
अगर यहाँ हमें ज़रूरत लगी तो हम और बेसन लेंगे, अगर ज़रूरत नहीं लगेगी तो हम नहीं लेंगे। तो ये हमारे लौकी पर डिपेंड करता है, लौकी हमारी। और हाँ, प्याज मैंने लास्ट में डाली है क्योंकि प्याज के अंदर से पानी निचोड़ के डाला है। तो वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो यही कहूँगी आप मेरे यूट्यूब फैमिली बन जाए, यानी कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल पे बने रहें और निशा से जुड़े रहें। अब यहाँ जाता है हमारा मसाला भूनने का प्रोसेस। तो यहाँ ले लिया मैंने दो बड़े साइज़ के टमाटर, जिसको मैंने इस तरह स्लाइसिस में कट कर लिया है। इसको कोई भी मैंने बारीक नहीं काटे हैं। एक ले लिए प्याज, क्योंकि इसको भी मैंने स्लाइसिस में कट कर लिया है। तो मोटे मोटे यहाँ मैंने इसके टुकड़े कर लिए हैं। अब यहाँ करेंगे क्योंकि दोनों चीज़ों का हमें ऑलरेडी पीसना है, तो इसको भी हमें और इसका भी दोनों का फाइन पेस्ट बनाना है। आ जाते हैं कुछ हमारे यहाँ पे ड्राई मसाले, वो चेक कर लेते हैं। यहाँ पे दो टेबल ले लिया है मैंने धनिया पाउडर, दो पिंच ले लिया मैंने गरम मसाला, और यहाँ पे ले लिया है मैंने दो से तीन पिंच काली मिर्च का पाउडर। तो काली मिर्च का पाउडर इसलिए ज़्यादा लिया है क्योंकि यहाँ पर हम खड़े मसाले बिल्कुल यूज़ नहीं कर रहे। मैं आपसे पास से दिखा दूँ, काली मिर्च का पाउडर लिया है दो से तीन पिंच और यहाँ वन फोर टी स्पून लिया है मैंने भुना कुटा ज़ीरा, और यहाँ पर ले लिया है हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून मिर्च पाउडर। तो मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से रख सकते हैं। नमक लिया है मैंने वन टीस्पून और धनिया मैंने आपको बता ही दिया, मैंने टू टीस्पून लिया है। तो यहाँ पर आप मिर्च और नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं, कितना स्पाइसी बना रहे हैं आप, कितना नॉर्मल बना रहे हैं। अब आ जाती है हमारे लहसुन की और अदरक की बारी। तो यहाँ पर वन टेबल लिया है मैंने लहसुन, वन टेबल लिया है अदरक, तो दोनों का पेस्ट ले लिया है मैंने। अब हम क्या करेंगे, चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। यहाँ पर हम बस खाली हमारी जो प्याज है और टमाटर है, इनका हमें प्योरी बनानी है, यानी कि हमें इसको मिक्सर जार में पीस लेना है। तो हमें इस तरह हमने टमाटर और प्याज को ग्राइंड कर लिया है। अब आ जाते हैं अपने गैस की तरफ। तो यहाँ बनानी है हमें पकौड़ी। तो पकौड़ी के लिए हमारा तेल अच्छे से गर्म हो जाना चाहिए। जैसे हमारा तेल गर्म होगा तभी इसके अंदर हम पकौड़ी डालेंगे। तो हम पकौड़ी भी कह सकते हैं, पकौड़ी भी कह सकते हैं, या आपकी मर्ज़ी, आप इसे गोल शेप देना चाहें या चपटा शेप देना चाहें। तो मैं इसे इस तरह से चपटा कर रही हूँ सिर्फ हाथ से। तो देखिए ऐसे रखेंगे और बीच में से छोड़ देंगे। तो यहाँ सारी पकौड़ियाँ डाल देंगे और इसको हल्का सा गैस का फ्लेम डालते टाइम हमारा हाई था, लेकिन यहाँ पर मैंने गैस का फ्लेम स्लो कर दिया क्योंकि हमें अंदर तक से गला ले गला लेना अपना लौकी भी। और जैसे जैसे हमारी पकौड़ियाँ सिकती रहेंगी, इसे अलट पलट करते रहेंगे। और गैस का फ्लेम अगर आपको लगे थोड़ा स्लो हो गया तो आप बीच बीच में तेज़ कर सकते हैं, और ज़्यादा तेज़ भी ना करें वरना ऊपर से कलर आ जाएगा और अंदर से ये बिल्कुल भी गलेंगी नहीं, कच्ची रह जाएंगी। तो हमें बेसन की फिलिंग को अच्छे से बहुत बढ़िया से पका लेना है। आप इसको इस तरह भी बनाकर खा सकते हैं, बच्चे इसे बहुत पसंद करते हैं, ग्रीन चटनी से या फिर रेड चटनी से।
आप चाहें तो इसकी सब्ज़ी बना लें, आप चाहें तो इसको इसके यहाँ ही खाना पसंद करें। कहते हैं बच्चे लौकी नहीं खाते या फिर हम लोग खाना पसंद नहीं करते, लेकिन इस तरह खाएंगे तो बच्चे बिल्कुल चट कर जाएंगे, <laughs> ये मेरी गारंटी है। माशाल्लाह बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त लगती है ये recipe. इस तरह बना के खाएं और खिलाएं, बच्चे बहुत ज़्यादा, बच्चों के टिफ़िन में भी डाल सकती हैं आप इस तरह की पकौड़ियाँ बनाकर। तो जो जो सिकती जा रही है उसे निकाल लेंगे और जो हमने स्टार्टिंग में डाली थी वो अच्छे से कलर भी लेकर आई हैं और अच्छे से अंदर तक से पक भी गई हैं, तभी इन्हें निकाल लेते हैं साइड में। तो देखिए यहाँ पर अच्छे से माशाल्लाह से पक चुकी हैं। तो यहाँ पर सारी पकौड़ियों को निकाल लेते हैं। बच्चे इसे बहुत अच्छे से खाना पसंद करेंगे, <laughs> मेरी गारंटी, आप बनाइए तो सही। अब वापस से रख लेते हैं एक फिर से कढ़ाई, बॉल, भगोना जिसमें आप बना रहे रख लें, उसमें डाल देंगे थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल, आप कोई भी कुकिंग ऑयल डाल लेंगे। अब यहाँ पर डायरेक्टली डालेंगे अपना जो हमने प्याज का प्यूरी बनाई थी वो डाल देंगे। अब इसकी करेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर भुनाई। तो प्याज को हमें भुनना है, हल्का सा लाइट कर लेना है, तो ज़्यादा इसको हमें हाई फ्लेम पर नहीं भूनना, वरना जल्दी से कलर लेकर आ जाएगी और नीचे जल जाएगी। तो देखिए जैसे इसका कलर चेंज होगा तो तभी हम इसके अंदर डालेंगे लहसुन का और अदरक, अदरक का पेस्ट, क्योंकि हमें इसे फिर से भूननी है लहसुन अदरक के साथ। तो लहसुन अदरक माशाल्लाह इसके अंदर हमने डाल दिया है और इसी के अंदर हम इसकी भुनाई करेंगे लहसुन अदरक के साथ। तो इसकी भुनाई इतनी अच्छे से कर लेनी है जो हमारे लहसुन में और जो थोड़ी बहुत जो स्मेल होती है वो निकल जाएगी, फिर प्यारी सी खुशबू आने लगेगी माशाल्लाह गज़ब की, जिससे हमारी जो सब्ज़ी वगैरह बनाते हैं बहुत ही ज़बरदस्त बनती है। अब इसी के साथ डाल देंगे यहाँ पर हम टमाटर की प्यूरी, यानी कि जो हमने टमाटर पीसे थे मीडियम साइज़ के दो टमाटर थे, वो मैंने अच्छे से ग्राइंड कर लिया था और वो इसके अंदर डाल देंगे। अब हम टमाटर को अच्छे से पकाएंगे अपने मसालों के साथ। तो यहाँ पर मैं मसाले ऐड कर रही हूँ अपने ड्राई मसाले, क्योंकि यहाँ मैंने खड़ा मसाला कोई भी यूज़ नहीं करा, सब मैंने यहाँ पीसे मसाले यूज़ करें। अब करेंगे अच्छे से इसकी भुनाई। तो इसकी भुनाई करनी बहुत ज़रूरी है कि यहाँ पे हमने टमाटर डाले हैं और अपने ड्राई मसाले डाले, तो गैस का फ्लेम स्लो करके इसको लीड लगा के रख देंगे, कर देंगे कवर। तो देखिए यहाँ पर इस तरह हमारा मसाला भुन चुका है और हमारा जो ऑयल था वो इसके अंदर सेपरेट हो चुका है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जैसे इसे इसके अंदर से ऑयल सेपरेट होने लगेगा तभी हम इसके अंदर डालेंगे पानी। तो पानी कितना डालना है आप, पानी थोड़ा ज़्यादा इसलिए डालें क्योंकि जो हमारी पकौड़ियाँ है ना वो पानी अब्जॉर्ब कर लेंगी। तो यहाँ पर पानी हिसाब से डालें, आप कितना थिक रखना चाहती हैं या फिर कितनी ग्रेवी रखना चाहती हैं। तो यहाँ पर मैंने पानी डाल दिया है, कम से कम मैंने यहाँ एक गिलास पानी डाल दिया है। अब एक गिलास पानी डाल के सिर्फ हमें इस कच्चे पानी के अंदर अभी पकौड़ियाँ नहीं डालनी है, इस पानी के अंदर एक बॉईल लेना है। जैसे इसके अंदर एक बॉईल आ जाएगा, एक उबाल आ जाएगा मतलब, तो तभी हम इसके अंदर डालेंगे अपनी पकौड़ियाँ। तो देखिए यहाँ पर एक उबाल आ चुका है पानी के अंदर। अब इसके अंदर अपनी पकौड़ियाँ डाल देंगे।
और जैसे हम अपनी पकौड़ियाँ डालेंगे इसे अच्छे से कर देंगे मिक्स, ताकि जो हमारा मसालेदार चटपटा पानी है वो हमारी पकौड़ी के अंदर जाएगा तो बहुत अच्छा सा, बहुत ही प्यारा सा अंदर हमारा पानी जाएगा, चटपटा एकदम मसालेदार। तो इसको बस थोड़ी देर पकाना है, एक मिनट पकाएंगे और एक मिनट के बाद फिर इसके अंदर डालेंगे हम थोड़ी सी कसूरी मेथी और हरा धनिया कटा हुआ। तो मुट्ठी भर मैंने हरा धनिया कट कर लिया है और कसूरी मेथी भी इसके अंदर डालेंगे वन टेबल। तो हल्का सा थोड़ा सा हाथ से कश करके डालें। तो देखिए यहाँ पे मैंने कसूरी मेथी ऐड कर दी है और इसी के साथ डालेंगे कुछ हरा धनिया। तो मैंने यहाँ डंडी स्किप कर दी है, सिर्फ ओनली पत्ते डाल रही हूँ। और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर सिर्फ हमें इसे आधा मिनट पकाना है, क्योंकि जो हमने कसूरी मेथी डाली है और हरा धनिया डाला है ताकि वो अच्छे से इसके अंदर खुशबू ले आए। बस अब इसे निकाल लेते हैं अपनी एक किसी बॉल के अंदर, प्लेट के अंदर। तो यहाँ मैं निकाल दिया, देखिए माशाल्लाह से, और खुशबू ज़बरदस्त आ रही, कोई कह ही नहीं सकता <laughs> ये आपने लौकी की पकौड़ियाँ बनाई है या फिर लौकी की सब्ज़ी बनाई है। तो ज़बरदस्त बनी है आज निशा की रसोई के अंदर लौकी की recipe. तो वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना। और निशा को सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया and thank you. Please comment करके ज़रूर बताएं आप किस शहर से मेरी वीडियो देख रहे हैं, ताकि मैं आपको शुक्रिया एंड thank you बोल सकूं। तो ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और हाँ, बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल मत भूलना, ताकि मेरी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अल्लाह।